हेलो फ्रेंड, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल क्रेकिट पे। दोस्तों, इस वीडियो में हम रीट 2015 के जो पेपर था उसमें लेवल फर्स्ट में, लेवल फर्स्ट का जो पेपर था उसमें 30 क्वेश्चन साइकोलॉजी को व्याख्या सहित सोल्व करेंगे। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिए, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको कहना चाहता हूँ, अगर आप रीट की एग्ज़ाम देने वाले हैं तो आपको आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड 2018 जिसकी एग्ज़ाम अभी जनवरी 2020 में हुई थी, उसके सभी लगभग 18 या 19 सब्जेक्टों के जो 30 क्वेश्चन साइकोलॉजी के आए थे उसमें वो सभी मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है, आपने नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखें। बहुत ही ज़्यादा मतलब अच्छे क्वेश्चन है, वास्तव में बहुत ही शानदार क्वेश्चन थे साइकोलॉजी के। अगर आपने नहीं देखे हैं तो उनको एक बार ज़रूर देखें। इसके अलावा एच टेट के पेपर भी 2019 के मैंने डाल दिए हैं, वो भी आप देखें। तो दोस्तों, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। तो ये देखिए दोस्तों, आपके सामने लेवल फर्स्ट का 2015 का जो पेपर आया था उसमें हम साइकोलॉजी के जो 30 क्वेश्चन करते हैं सोल्व। तो ये देखिए दोस्तों, बाल विकास एंड शिक्षा शास्त्र पहला क्वेश्चन है, मस्तिष्क की संरचना तथा कृत्यों में विभेद का परिणाम होता है तनाव, पिछड़ापन, डिसलेक्सिया और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसमें है कि मस्तिष्क की संरचना तथा कृत्यों में विभेद का परिणाम होता है, तो इसका हो जाएगा option number C, dyslexia. Dyslexia वो इसका बिल्कुल राइट आंसर है। मस, मतलब मस्तिष्क की संरचना और कृत्यों में विभेद है वो डिसलेक्सिया का परिणाम है। अब देखते हैं दूसरा क्वेश्चन, जिन बालकों की बुद्धि लब्धि है साधारणतः उन्हें मानसिक न्यूनता ग्रसित की श्रेणी में रखते हैं, तो 70 से कम, 70 से ऊपर, 80 से 100 के बीच और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों क्वेश्चन क्या है कि जिन बालकों की बुद्धि लब्धि मतलब 70 से कम है वह साधारणतः मानसिक न्यूनता ग्रसित की श्रेणी में रखते हैं, तो क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 70 से कम। 70 से कम जिन बालकों की बुद्धि लब्धि होती है उसमें न्यून मतलब मानसिक न्यूनता ग्रसित की हम श्रेणी में रखते हैं। अब बात करते हैं तीसरे क्वेश्चन की, बच्चों में अमूर्तमान प्रत्ययों को ग्रहण करने की योग्यता होती है, पिछड़े हुए, प्रतिभाशाली, मानसिक रूप से पिछड़े और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसमें क्या है कि बच्चों में अमूर्त मान प्रत्ययों को ग्रहण करने की योग्यता होती है। अमूर्त मान मतलब जो वस्तु सामने दिखाई नहीं देती है, अमूर्त होती है। अमूर्त प्रत्ययों को ग्रहण करने की योग्यता कौन से बच्चों में होती है? तो दोस्तों इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रतिभाशाली। बहुत ही इजी क्वेश्चन है ये तो, मतलब ऑप्शन को देख के ही आप कर सकते हैं। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, तनाव को कम करने के लिए अप्रत्यक्ष ढंग कहलाते हैं। तनाव को कम करने के लिए अप्रत्यक्ष ढंग, समस्या समाधान विधि, रक्षात्मक यांत्रिकता, व्यक्तिगत विधि और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों क्या है कि तनाव को कम करने के लिए अप्रत्यक्ष ढंग कहलाते हैं। तो दोस्तों क्या कहलाते हैं? ऑप्शन नंबर बी, रक्षात्मक यांत्रिकता। ऑप्शन बी है वो इसका राइट हो जाएगा, रक्षात्मक यांत्रिकता।
फिर आता है अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी सामाजिक रूप से वंचित बालक की मतलब सामाजिक रूप से वंचित की समस्या नहीं है? सीखने के लिए प्रेरणा का अभाव, सृजनशीलता को पोषित करने के होने के अवसर नहीं मिलना, रहने के लिए स्वस्थ परिवेश और विद्यालय में पक्षपातपूर्ण वातावरण का सामना करना। तो दोस्तों इसमें इसकी कौन सी सामाजिक रूप से वंचित की समस्या नहीं है? सामाजिक रूप से कौन से बालक की जो वंचित होने की जो समस्या वो नहीं है? तो रहने के लिए स्वस्थ परिवेश, ये समस्या नहीं है दोस्तों, रहने के लिए स्वस्थ परिवेश है, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अब आता है अगला क्वेश्चन, शिक्षण प्रक्रिया में विद्यार्थी है आश्रित चर, स्वतंत्र चर, मध्यस्थ चर या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों शिक्षण प्रक्रिया में विद्यार्थी होता है आश्रित चर, ऑप्शन नंबर ए है वो राइट हो जाएगा। इजी क्वेश्चन कह सकते हैं हम इसको, आश्रित चर कहलाता है। विद्यार्थी है वो आश्रित चर होता है और मतलब शिक्षक होता है वो स्वतंत्र चर होता है, और जो पाठ्य वस्तु होती है वो मध्यस्थ चर होती है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, निम्न में से कौन सा मूल्यांकन का एक प्रकार नहीं है? तो निर्माणात्मक, योगात्मक और सीसी। तो दोस्तों ये मानक नॉर्म्स है, ये मूल्यांकन का एक प्रकार नहीं है। ऑप्शन नंबर ए है वो इसका राइट हो जाएगा, ऑप्शन ए मानक। निर्माणात्मक भी होता है और मतलब योगात्मक भी होता है। सीसी आप सबको पता ही है कि एनसीएफ 2005 बल देता है करके सीखने पर, रटने पर, समस्या हल करने पर और उपरोक्त सभी। तो दोस्तों एनसीएफ 2005 है वो करके सीखने पर बल देता है। ऑप्शन नंबर ए है वो इसका भी बिल्कुल राइट आंसर है। ये भी हम कह सकते हैं बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, करके सीखने पर। तो दोस्तों तभी मैं कह रहा था आप आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड और एचटेट वाले पेपर देखें, वास्तव में बहुत ही लेवल के क्वेश्चन है साइकोलॉजी के, आप उनको ज़रूर देखें एक बार। फिर बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, निम्न में से कौन सा मूल्यांकन के त्रिकोण का भाग नहीं है? शैक्षिक उद्देश्य, मूल्यांकन, शिक्षण अनुभव और अधिगम अनुभव। तो दोस्तों मूल्यांकन का जो त्रिकोण है बी एस ब्लूम ने दिया था, मूल्यांकन के त्रिकोण का भाग नहीं है। शैक्षिक उद्देश्य या मूल्यांकन या शिक्षण अनुभव या फिर अधिगम अनुभव। तो, दो, तो दोस्तों शिक्षण अनुभव नहीं होता, अधिगम अनुभव है वो तो भाग होता है। मूल्यांकन के जो त्रिकोण का एक भाग है वो अधिगम अनुभव होता है, शिक्षण अनुभव नहीं होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा, शिक्षण अनुभव जो मूल्यांकन के त्रिकोण का भाग नहीं है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर दस, क्रियात्मक अनुसंधान के महत्व के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? उपभोक्ता ही अनुसंधान करता है, समस्याओं का हल शीघ्रता से प्राप्त हो जाता है, समस्याओं का हल अभ्यास में ले आया जाता है और मूल्यांकन नहीं किया जाता है, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों क्रियात्मक अनुसंधान के महत्व के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है, ये बात इसमें पूछी गई है। और क्या कह रहा है कि उपभोक्ता ही अनुसंधान करता है, बिल्कुल राइट बात है कि उपभोक्ता इसमें अनुसंधान करता होता है और समस्याओं का हल वो शीघ्रता से प्राप्त हो जाता है, ये दोनों बात इसमें सही दे रखी है। तो क्या सही नहीं है? ऑप्शन नंबर सी, समस्याओं का हल वो अभ्यास में ले आया जाता है और उसका मूल्यांकन नहीं किया जाता है। ये बात इसमें मतलब क्रियात्मक अनुसंधान के बारे में गलत दे रखी है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। आर टी एक्ट दो हज़ार नौ के अनुसार शिक्षक हेतु प्रति सप्ताह कार्य घंटे हैं, चालीस घंटे, बयालीस घंटे, पैंतालीस घंटे, अड़तालीस घंटे। तो दोस्तों बहुत ही मतलब बार एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है, पैंतालीस घंटे। ऑप्शन नंबर सी है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तर्क, जिज्ञासा तथा निरीक्षण शक्ति का विकास होता है। तर्क, जिज्ञासा तथा निरीक्षण शक्ति का विकास होता है कौन सी आयु पर? सात वर्ष है, ग्यारह वर्ष है, नौ वर्ष है और छः वर्ष है। तो दोस्तों तर्क, जिज्ञासा और निरीक्षण शक्ति का विकास होता है ग्यारह वर्ष की उम्र में। ऑप्शन नंबर बी, ग्यारह वर्ष की आयु पर तर्क शक्ति और जिज्ञासा निरीक्षण सबका विकास हो जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। शारीरिक विकास का क्षेत्र है। शारीरिक विकास का क्षेत्र है स्नायुमंडल, एंडोक्राइन ग्लैंड्स, मांसपेशियों की वृद्धि और उपरोक्त सभी। दोस्तों मैं तभी आपको कहता हूं कि आपको इंग्लिश वाले हैं नाम है वो ध्यान में रखने हैं, क्योंकि यहाँ पे आप देखो एंडोक्राइन ग्लैंड्स नाम दे दिया है, इंग्लिश में लिखा हुआ है इसको। तो शारीरिक विकास का क्षेत्र कौन सा होता है? तो उपरोक्त सभी हो जाएगा कि दोस्तों स्नायुमंडल भी होता है। मान लीजिए आपको इसका अर्थ भी नहीं आता है लेकिन फिर भी आप आंसर निकाल सकते हैं। शारीरिक विकास है वो स्नायुमंडल भी होता है और मांसपेशियों में वृद्धि होती है। दो में आप कन्फर्म है तो उपरोक्त सभी अपने आप ऑप्शन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल राइट है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। वातावरण वह बाहरी शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है, किसने कहा था? दोस्तों क्या है कि क्वेश्चन, वातावरण वह बाहरी शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है, किसने कहा था? वुडवर्थ ने, रोस ने, एनास्टेसी या इनमें से कोई नहीं। दोस्तों बहुत ही मतलब ये मतलब परिभाषा है, आती है एग्जाम में, लेकिन बहुत नए के बराबर है। मतलब मैं कहना चाहता हूँ कि रीट के पेपर हमने आठ एट वाले पेपर भी देखे हैं और ये रीट 2015 का पेपर भी है। इसके बाद हम रीट 2018 का पेपर भी देखेंगे। तो परिभाषा वो नए के बराबर आती है, एक परिभाषा ज़्यादा से ज़्यादा एक पेपर में आ सकती है, इससे ज़्यादा मतलब नहीं आएगी। तो आप परिभाषा पर कम से कम जोर और कंसेप्ट को समझने में है वो ज़्यादा टाइम दें, ताकि एग्जाम में क्वेश्चन वो गलत होने के चांसेस बहुत ही नए के बराबर हो जाएंगे। लेकिन इस परिभाषा की हम बात करें तो वातावरण वह शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है, ये कहा था रोश ने। ऑप्शन नंबर बी है वो इसका राइट हो जाएगा, ऑप्शन बी। फिर बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अधिगम अंतरण का थॉर्नडाइक सिद्धांत कहा जाता है। समानता का सिद्धांत, अनुरूप तत्वों का सिद्धांत, औपचारिक नियमों का सिद्धांत और इनमें से कोई नहीं। तो अधिगम अंतरण का जो थॉर्नडाइक का सिद्धांत है वो होता है अनुरूप तत्वों का सिद्धांत या आइडेंटिकल एलिमेंट। इसको हम समान तत्वों का सिद्धांत या समरूप तत्वों का सिद्धांत के नाम से भी मतलब कहते हैं। तो अनुरूप तत्व या समरूप तत्व या फिर समान तत्व या इंग्लिश में कहें तो आइडेंटिकल एलिमेंट, ये सिद्धांत है थॉर्नडाइक का, अधिगम अंतरण का थॉर्नडाइक सिद्धांत। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की।
निम्न में से कौन सा वंशानुक्रम का नियम नहीं है? समानता का, भिन्नता का, अभिप्रेरणा का और प्रत्यागमन का। तो दोस्तों ये तो इजी क्वेश्चन हो गया। निम्न में से कौन सा वंशानुक्रम का नियम नहीं है? तो दोस्तों वंशानुक्रम का कौन सा नियम नहीं है? अभिप्रेरणा। ऑप्शन नंबर डी है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा अभिप्रेरणा, क्योंकि वंशानुक्रम का नियम अभिप्रेरणा और वंशानुक्रम में कोई रिलेशन नहीं है। ऑप्शन नंबर डी है वो इसका राइट हो जाएगा। फिर बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। ब्रैकेट की अवस्था तक बालक की दृष्टि एवं श्रवण इंद्रियाँ पूर्ण विकसित हो चुकती हैं। मतलब कौन सी अवस्था तक बालक की दृष्टि और सुनने की जो इंद्रियाँ हैं वो पूर्ण विकसित हो जाती हैं? तीन या चार वर्ष, छः या सात वर्ष, आठ या नौ वर्ष, या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ये तो मतलब इजी क्वेश्चन हम कह सकते हैं। तो इसमें है कि कौन सी अवस्था तक बालकों की दृष्टि और श्रवण इंद्रियाँ दोस्तों इसमें पूछा है कि पूर्ण विकसित हो जाती हैं, पूर्ण विकसित होती हैं आठ या नौ वर्ष। ऑप्शन नंबर सी है वो इसका बिल्कुल राइट आंसर है, ऑप्शन सी आठ या नौ वर्ष। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। इस अवस्था में बालकों में नई खोज करने की और घूमने की प्रवृत्ति बहुत अधिक बढ़ जाती है। शैशवावस्था, उत्तर बाल्यावस्था, किशोरावस्था और प्रौढ़ावस्था। तो दोस्तों ये भी शानदार क्वेश्चन है, उत्तर बाल्यावस्था, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका आंसर कि बालकों में नई खोज करने की और घूमने की सर्वाधिक जो मतलब आयु होती है वो उत्तर बाल्यावस्था में ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। निम्न में से कौन सा उदाहरण अर्जित प्रेरक का है? भूख, रुचि, विश्राम और पुरस्कार। तो दोस्तों इसमें पूछा है कि कौन सा प्रेरक है वो अर्जित, मतलब कौन सा उदाहरण है वो अर्जित प्रेरक का है। अर्जित प्रेरक का उदाहरण कौन सा है? दिए गए जो ऑप्शन दिए हैं इसमें, तो इसमें हो जाएगा ऑप्शन बी और सी दोनों दे रखा है दोस्तों, पुरस्कार भी और रुचि भी, ये दोनों मतलब मान्य किए हैं। निम्न में से कौन सा उदाहरण अर्जित प्रेरक है? तो अर्जित प्रेरक का उदाहरण पुरस्कार भी है और रुचि भी है। ऑप्शन बी और सी दोनों भी उत्तर हैं वो दिए गए हैं, तो इसका पुरस्कार भी हो जाएगा और रुचि भी हो जाएगा। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अभिप्रेरणा वर्णित होती है ज्ञानात्मक जागृति द्वारा, भावनात्मक जागृति द्वारा, दोनों ए व बी और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों अभिप्रेरणा वर्णित होती है ज्ञानात्मक प्रवृत्ति द्वारा या भावनात्मक मतलब जागृति द्वारा, ये बात इसमें पूछी गई है। तो इसमें हो जाएगा ऑप्शन बी, भावात्मक जागृति द्वारा। अभिप्रेरणा वर्णित होती है भावात्मक जागृति द्वारा। फिर चिंतन मानसिक क्रिया का पहलू है ज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों चिंतन मानसिक क्रिया का कौन सा पहलू है, ये बात इसमें पूछी गई है। तो इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ज्ञानात्मक।
फिर बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। संकेत अधिगम के अंतर्गत सीखा जाता है पारंपरिक अनुकूलन, मनोविज्ञान, वातावरण और मनोदैहिक। तो दोस्तों संकेत अधिगम में पारंपरिक अनुकूलन, ये अनुकूलन ये पावलोव के सिद्धांत पर आधारित होता है। संकेत अधिगम ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। व्यक्तिगत भेद पाए जाते हैं बुद्धि स्तर में, गतिवाही योग्यता में, अभिवृत्ति में और उपरोक्त सभी में। तो व्यक्तिगत भेद वो पाए जाते हैं किसमें? गतिवाही योग्यता में, motor abilities. Option number C है वो इसका राइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी गतिवाही योग्यता में। अब चिंतन प्रारंभ होने के लिए क्या आवश्यक है? पूर्व अनुभव, भाषा, तर्क और समस्या। तो दोस्तों ये तो इजी क्वेश्चन हो जाएगा। चिंतन प्रारंभ करने के लिए समस्या जरूरी है, ऑप्शन नंबर डी। बुद्धि लब्धि संप्रत्यय विकसित किया बिने ने, रीड ने, ट्रमन ने और केटल ने। तो बुद्धि लब्धि संप्रत्यय वो सबसे पहले किसने विकसित किया था, ये बात इसमें पूछी है, तो ट्रमन ने। बुद्धि लब्धि आईक्यू पूछ रहा है इसमें दोस्तों, ये आईक्यू संप्रत्यय विकसित किया था, तो इसका आंसर है वो ट्रमन माना है दोस्तों, बिन्ने नहीं माना है, ट्रमन। ऑप्शन नंबर सी है इसका बिल्कुल राइट आंसर है। इसमें मतलब कंफ्यूज हो सकते हैं कि बिन्ने भी है और ट्रमन भी है, लेकिन जो वर्तमान में जो चलन है बुद्धि लब्धि के सूत्र का एम ए बट्टा सी ए गुना सौ, ये ट्रमन के द्वारा दिया गया था, तो इसमें ऑप्शन नंबर सी है वो बिल्कुल राइट माना है, ऑप्शन सी ट्रमन। अब है बाह्य अभ्यास, आभास है दोस्तों, अभ्यास नहीं, बाह्य आभास के आधार पर व्यक्तित्व का वर्णन कहा जाता है। गहन दृष्टिकोण, सतही दृष्टिकोण, मानकीय दृष्टिकोण या प्रेक्षणात्मक दृष्टिकोण। तो बाह्य आभास है वो किस मतलब बाह्य आभास के आधार पर व्यक्ति मतलब व्यक्तित्व का वर्णन वो क्या कहा जाता है? तो दोस्तों इसमें हो जाएगा सतही दृष्टिकोण। ये भी इजी क्वेश्चन हम मान सकते हैं। सतही दृष्टिकोण जो बाह्य आभास के आधार पर हम व्यक्तित्व का जो वर्णन करते हैं वो होता है सतही दृष्टिकोण। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। निम्न में से कौन सा पिछड़ेपन का कारण नहीं है? सामान्य बुद्धि का अभाव, शारीरिक दोष, विशिष्ट पिछड़ापन और स्वस्थ वातावरण। तो दोस्तों ये भी हम कह सकते हैं बहुत ही इजी क्वेश्चन है। स्वस्थ वातावरण है वो पिछड़ेपन का कारण है वो नहीं है स्वस्थ वातावरण। व्यक्तित्व का पहला प्रकारात्मक वर्गीकरण प्रस्तुत किया था मन ने, शेल्डन ने, केटल ने और हिपोक्रेट्स ने। तो दोस्तों ये भी इजी क्वेश्चन हम कह सकते हैं। तो वास्तव में मतलब रीट 2015 लेवल फर्स्ट वाला पेपर हम इजी मान सकते हैं। तुलनात्मक रूप से हम अगर आर टेट की बात करें या फिर एच टेट की बात करें या फिर R P S C first grade से इस पेपर की तुलना करें तो ये वास्तव में इजी क्वेश्चन है। इजी पेपर है पूरा ही हम मिला के कह सकते हैं इजी पेपर था। व्यक्तित्व का पहला प्रकारात्मक वर्गीकरण वो हिपोक्रेट्स ने दिया था। ऑप्शन नंबर सी है वो इसका राइट हो जाएगा।
अब बात करते हैं सामान्य तथा विशिष्ट कारक सिद्धांत का प्रतिपादन किया था अल्फ्रेड बिने, स्पीरमैन, गिलफोर्ड और थर्स्टन ने। तो दोस्तों सामान्य तथा विशिष्ट कारक सिद्धांत था वो स्पीरमैन ने दिया था। ऑप्शन नंबर बी है वो इसका राइट हो जाएगा मैंने। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। प्रगतिशील परिवारों में बच्चों में अपेक्षाकृत कौन सा प्रेरक अधिक प्रबल होता है? संबंधन, जिज्ञासा, उपलब्धि और आक्रामकता। तो दोस्तों क्या बात कर रहा है क्वेश्चन कि प्रगतिशील परिवारों में बच्चों में अपेक्षाकृत कौन सा प्रेरक अधिक प्रबल होता है? कौन सा प्रेरक वो अधिक प्रबल होता है? तो होता है उपलब्धि, ऑप्शन नंबर सी। प्रगतिशील परिवारों में बच्चों में अपेक्षाकृत प्रेरक है वो उपलब्धि का है वो अधिक प्रबल होता है। ऑप्शन नंबर सी है वो इसका राइट हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे तीस क्वेश्चन। रीट 2015 के लेवल फ़र्स्ट का जो पेपर था वो हमने आज कंप्लीट कर लिया है। इसी प्रकार कल हम लेवल सेकंड का पेपर ले आएँगे, उसके बाद हम रीट 2018 का पेपर करेंगे। उसके बाद हम देखते हैं क्या चीज़ें नई सीरीज शुरू करते हैं, कौन से मतलब स्टेट की कोई टेट का लेते हैं या फिर आरपीएससी एग्जाम जो पुरानी और एग्जाम हुई है उसका पेपर लेते हैं। तो दोस्तों अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank you.